बोलिया गरोट रोड मार्ग हुआ जरजर रहागीरों को दूरगटना होने का भै गड़ों में तब्दिल हुई सड़क गरोट से बोलिया सड़क मातर 18 किलोमेटर है लेकिन लोक निर्मान विभाग इस सड़क को लेतर के लंबे समय से उदासन बना हुआ है सड़क और पुलिया जरजर अवस्ता में पहुँच चुकी है जिस पर वहान चलाते समय दूरगटना का अंगेशा बना रहता है इस सड़क की बारिश के पुरूर भी लोक निर्मान विभागने सुद नहीं ली बाद में शेतर में लगातार हुई बारिश ने इस मार्ग पर जगे जगे से उफढकर बड़े-बड़े गड़ों में तब्दिल कर दिया है इस से मार्ग पुरी तरह से वधाल अवस्ता में पहुँच चूका है इस मार्ग पर 4 परिया तो ठीक 2 परिया वहां निकालना जिंश्किल हो रहा है वही इस मार्ग लेकर करके विभागी जिम्मेदारों ने लंगे समय से देख रहे हुआ दुरुस्त करने की जिम्मेदारी नहीं समझी लोक निर्मान विभाग की लापरवाई के कारण लोगों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है इस मार्ग से विधायक विभागी अधिकारियों का बोल्या दोरा आया दिन लगा रहता है फिर भी मार्ग की कस्ता हालत है इनका दिल नहीं पचिसा दस से बारा किलोमेटर सलक पूरी तरह से जरजर हो चुकी है पति दिन इस मार्ग पर दो पियावान से चलने वाले नागरिक प्रेम कुमार सोनी आतिश चाजेड हकीम मंसूरी अनील जेन पवन भावसार ने बताया है कि बोल्या से घरोट मार्ग दस से बारा किलोमेटर जरजर हो चुका है घरोट समवाद दाता जीवन साटला की रिपोर्ट